नमस्कार, मेरा नाम जैश कुमार शर्मा है और मैं आनन इंजरिंग कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफिसर के पत पर कारे रहा हूँ आज की चर्चा का विशा है HTML form tag जिसमें आप सीखेंगे कि HTML form tag क्या होता है HTML form tag को इस्तमाल करने के लिए कौन-कौन से control हम यूज़ करते हैं और इसके अलावा अगर हम HTML में control यूज़ कर रहे हैं तो उनको हम किस तरह से program करते हैं इससे पहले वाली चर्चा में आपने HTML की मदद से web page कैसे बनाते हैं यह देखा था जिसमें कुछ basic HTML tag की बात की गई थी जैसे की break, bold, font इन HTML tag की मदद से आप एक अच्छा web page बना सकते हैं लेकिन एक effective web page बनाने के लिए पूरी website बनाने के लिए सिर्फ यह text काफी नहीं है उसके लिए हमें form tag की जरूत पड़ती है और form tag के साथ हमें additional controls की जरूत पड़ती है जो आज की चर्चा में हम लोग discuss करेंगे तो सबसे पहले हम लोग आते हैं HTML forms के उपर आप सभी ने देखा होगा कि जब हम लोग कोई website विजिट करते हैं या website को देखते हैं तो वहाँ पर एक registration का या login का option होता है registration और login में जब हम लोग जाते हैं तो वहाँ पर एक screen हमारे सामने खुल के आता है जिसमें हमें अपनी details डालनी होती है जैसे कि नाम, date of birth, age, address, mobile number, phone number तो ये सारी details हम जिस page के अंदर डालते हैं या जिस section के अंदर हम डालते हैं उस section को हम लोग कहते हैं form किसी भी website में अगर आपको registration के लिए provision देना है या login के लिए अगर आपको option देना है या अगर आपको user से कोई data मांगना है तो उस data को मांगने के लिए आपको form एक बनाना ही पड़ेगा तो form बनाने के लिए हम लोग इस्तिमाल करेंगे HTML form tag वेब पेज के अंदर form को incorporate करने के लिए हम लोग form tag का इस्तिमाल करते हैं जैसा कि इस वेब चितर में आपको दिखाई दे रहा है form element हमारे पास HTML में होता है जिसकी मदद से हम एक form वेब पेज के अंदर डाल सकते हैं form tag को इस्तिमाल करने के लिए हमारे पास दो attribute होते हैं पहला attribute होता है method और दूसरा attribute होता है action अब यह दौनो method और action क्या काम करते हैं method attribute हमें यह बताता है कि जो data हम, हमने user से लिया है उसको हमें किस तरह से भेजना है तो method में हमारे पास फिर से दो option आते हैं पहला option होता है get और दूसरा option होता है post तो get और post के अंदर अंतर क्या है और हमें कौन सा method यूज़ करना चाहिए जब हम लोग अपना web page बना रहे हैं तो get का मतलब होता है कि जो भी data आपने user से लिया है जब आप उसको server को post करेंगे तो वो सारा data आपके URL के साथ embed रुके आगे जाएगा यानि कि जैसे ही आप submit करेंगे अपने data को वो सारा data आपको अपने URL के साथ दिखाई देगा कि वो data क्या है लेकिन जब हम post method इस्तिमाल करते हैं तो post method के अंदर वो data हमें URL के साथ नहीं दिखाई देता तो हम web page में किस तरह method इस्तिमाल करना चाहते हैं डिपेंड करता है कि हमारा किस तरह का website है अगर हम एक secure website चाहते हैं जहां हम नहीं चाहते कि हमारा user से लिया हुए data किसी को दिखाई दे तो हम post method इस्तिमाल करते हैं नहीं तो हम get method से भी काम चला सकते हैं तो form tech के अंदर पहला attribute हुआ method जिसमें हमने देखा कि get और post हम इस्तिमाल कर सकते हैं दूसरा हमारे पास जो attribute है वो है action action attribute हमें यह बताता है कि जो data हमने लिया है और जो data हमने भेजा है यह हमें कहां भेजना है माल लीजिए कि मेरे पास एक registration form है जिस registration form के अंदर मैं user से उसका नाम, mobile number और email माग रहा हूं और जब मैं submit button को click करता हूं तो post method की मदद से मैं उस data को server पर भेज रहा हूं लेकिन वो data server पर कहां जाएगा तो यह मुझे बताना पड़ेगा action attribute के अंदर कि यह किस page पर जाएगा या इस information को मुझे email करना है तो यह जानकारी हम लोग action attribute के माध्य हमसे देते हैं जैसा कि हम लोग ने बात की थी शुरुआत में कि form tag के साथ हमारे पास कई controls होते हैं अब यह controls क्या होते हैं जैसे कि मैंना आपको बताया कि registration form के अंदर मैं तीन जानकारी यूजर से ले रहा हूं पहली जानकारी है उसका नाम दूसरी जानकारी है mobile नंबर और तीसरी जानकारी है उसका email तो अब यह जानकारी यूजर कहां enter करेगा कहां डालेगा इस जानकारी को web page के अंदर तो सिर्फ form tag ही पूरा form नहीं बनाएगा उसके साथ हमें कुछ controls की जगोत पड़ती है जो user को help करते हैं जानकारी डालने के लिए तो हमारे पास जो controls होते हैं कौन-कौन से controls है पहला control है text field उसके बाद आता है check boxes उसके बाद है radio buttons फिर आता है select उसके बाद आता है file select boxes hidden fields और buttons इन सारे controls की मदद से हम लोग एक effective form design कर सकते हैं किसी भी web page के लिए यानि कि अगर हमें एक registration form बनाना है तो हमें क्या क्या चाहिए हमें चाहिए एक form tag और form tag के साथ हमें चाहिए जो जरूरी controls हमें जानगरी के साथ से चाहिए होगे वो सारे controls हमें form tag के साथ चाहिए एक एक करके इन सारे controls को हम discuss करते हैं कि यह control क्या करते हैं और किस तरह से इसके लिए हम program लिखते हैं तो पहला control है text input control जिसको हम लोग ने क पहा था text field, तो text field के अंदर, जैसे कि आप इस slide में देखेंगे, इस कुछ section में ने highlight किया हुआ है, HTML के साथ हमने सबसे पहले लिखा form tag, क्योंकि मैंने आपको बताया, control, जब भी कोई HTML control आप लिखेंगे, तो वो हमेशा form tag के अंदर लिखा जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिए, कि form tag के अंदर ही सारे controls लिखे जाते हैं, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले form tag लिखना है, तो इस शित्र के अंदर अगर आप देखेंगे, तो सबसे पहले हमने लिखा हुआ है, form action equal to slash action page dot php, इसका मतलब क्या हुआ, मैं web page को बता रहा हूँ कि मैं form design करना चाहता हूँ, यह web जो जानकारी आएगी, जो जानकारी आएगी, वो जानकारी कहां पर जाएगी, action page dot php पर जाएगी, जो मैं action के माध्यम से बता रहा हूँ, यहाँ पर मैंने method का इस्तमाल नहीं किया हुआ है, अगर आप method को नहीं लिखेंगे, तो जो default method HTML लेता है, वो get method है, यानि कि आपकी सारी जनकारी URL के साथ embed होके जाएगी, तो अगर इस form tag को हम लोग पूरा देखेंगे, तो form action equal to action page, जहां मेरा data जाएगा, और method यहाँ पर होगा, get, अब इसके अंदर अगर आप देखेंगे, तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, input type equal to text, name equal to first name, value equal to धर्पन, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि मैं text box चा पड़ेगा, वो space इस control के माध्यम से provide होता है, तो उसके लिए मैं लिखना पड़ेगा input, input means हम एक input लेने के लिए एक box provide कर रहे है, उसका type क्या है, text, text means कि जो user type करेगा, वो उसको वहाँ दिखाई देगा, तो अगर मैं अपना नाम type कर रहा हूँ, तो वो नाम आपको typing के इसके बाद वहाँ पर as it is दिखाई देगा, इसके बाद एक attribute आता है name, name equal to first name, जब इस जयनकारी को हम server पर भेजेंगे, तो इस जयनकारी को भेजने के लिए मुझे इस data को retrieve भी करना पड़ेगा, तो retrieve कैसे करेंगे, उसके लिए हमें एक unique identifier चाहिए, एक नाम चाहिए, तो वो नाम मैंने यहाँ पर दिया हुआ है first name, यानि जो भी value इसके अंदर user type करेगा, वो value को मैं first name से जानता हूँ, तो first name के माध्यम से वो सारी जैनकारी में उठाऊँगा, और उसके बाद ही उसको आगे भेजूँगा, और यहाँ पर मैंने value दी हुई है, दरपन, यानि कि यह value user को वहाँ पर दिखाई देगी, screen पर दिखाई देगी, webpage के अंदर, तो जैसा कि आप यह देख सकते हैं, मैंने इस program के अंदर दो input लिये हुए है, input type equal to text, जिसका नाम दिया है मैंने first name और value दिये दरपन, एक दूसरा text box मैंने लिया हुए है, जिसका name मैंने दिया जो मैंने value दी थी दरपन वो आ रही है, और जो दूसरे text box के अंदर मैंने value दी थी आनन्त, वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, इसके बाद हम अगले control पर आते हैं, जिसको हम कहते है password input control, password input control means, इसका मतलब है कि यह भी text field type का ही control है, लेकिन इसका type थोड़ा सा पहले control के अंदर हम लोगों ने दिखा था text input control, जिसमें type दिया था text, यानि कि user जो भी type कर रहा है, वो type कर रहा हुआ matter हम लोगों को सामने दिखाई देगा, जो उसने लिखा है, लेकिन जब हम password input control की बात करते हैं, तो जो user type कर रहा है, वो हमें दिखाई नहीं देता, आप इसलिए होता है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारा password की और देख सके, तो इस तरह की sensitive information जब हम लोग enter करते हैं, तो text input की जगह हम लोग password input को use करते हैं, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, इस शितर के अंदर अगर आप देखेंगे, तो मैंने यहाँ पर लिखा है input, यानि क मैं user से कुछ input लेना चाहता हूँ, किस type की information लेना चाहता हूँ, उस information का type है password, उसके लिए name क्या होगा, जिसकी मदश से मैं इस data को retrieve करूगा, उसका नाम भी मैंने दिया हुआ है password, तो यह output screen के अंदर आपको दिखाई देगा, यहाँ पर दो fields मैंने लिए है, user ID and password, user ID के ल multi-line text input control, आपने कई बार देखा होगा कि कुछ controls ऐसे होते हैं, जहाँ आप अपना email enter करते हैं, यानि कि single line में आप अपना content लिख सकते हैं, लेकिन अगर registration form में आप से अपका address पूछा गया है, residential address पूछा गया है, तो residential address आप single line में कैसी लिखेंगे, residential address लिखने के लिए आप आपको multiple line या कई line का support चाहिए, तो कई line के support के लिए हम लोग input type change करते हैं, और उसको हम कहते है multiple line text input control, जिसको हम implement करते है text area tag की मदद से, तो text area हम लोग implement करेंगे, जब भी हमें text box के अदर multiple line चाहिए, जिसमें user अपना address या और को information provide कर सके, text area को हम कहां लिखेंगे, form tag के अंदर लिखेंगे, और इसको कैसे लिखते है, text area के अंदर हमें बताना होगा user को कि इसके अंदर कितनी rows है, rows means number of lines, तो इस चितर के अंदर अगर आप देखेंगे, तो मैंने text area के अंदर 5 rows दी हुई है, 5 rows का मतलब है कि user 5 line तक enter कर सकता है, number of columns मैंने दिये हुए 50, यानि कि एक line में कितने character वो type कर सकता है, 50 character type कर सकता है, इसका नाम दिया हुआ है description, यहाँ जो एक देखने वाली चीज है, कि text area लिखने के बाद मैंने इस tag को close भी किया हुआ है, आप सब को जानकारी होगी कि जब भी हम कोई tag use करते हैं, हमें हमेशा उस tag को close करना होता है, तो text area जब मैंने use किया है, तो मैंने text area को close किया हुए, लेकिन जब हम लोगा ने input type use किया था, input type equal to password और input type equal to text, तो हमने वहाँ पे अलग से उसको close नहीं किया था, close करने के लिए हमने last में एक slash लगा दिया था, जिससे मान लिया जाता है कि एक tag हमारा close हो गया है, इसके बाद हम अगले control पर आते हैं, जिसको हम कहते हैं check box control, check box control को हम कैसे समझ सकते हैं, आप किसी site पर गए और site में आपसे आपके interest पूछे जाते हैं, आपकी hobbies पूछी जाती हैं, तो उसमें बहुत सारे option हमारे पास होते हैं, traveling मेरी hobby है, किताब पढ़ना मेरी hobby है, movie देखना मेरी hobby है, यानि एक से ज़्यादा जानकारी हम provide करना चाहते हैं, तो जब भी हमें user को इस तरह की एक से ज़्यादा जानकारी देनी है, तो हम form के अंदर check box control को implement करते हैं, यहाँ पर इस चितर के अंदर आप देखेंगे कि user के पास दो option है, computer science and engineering और electronics and communication engineering और उ जादा choice mark करनी है, तो इसके लिए हम लोग use करेंगे check boxes, check box को हम किस तरह से लिखते हैं, check box को लिखने के लिए हमारे पास जो control होता है, फिर से वही input है, उसका type हम बदल देते हैं, जिसको हम लिखते है check box, check box का मतलब है कि यहाँ पर user check box की मदद से multiple options अपने दे सकता है, हर control को हमें एक नाम देना होता है, तो यहाँ हमने नाम दिया हुआ है, और हर check box के लिए एक unique name आपको देना होगा, तो यहाँ पर हमने नाम दिया हुआ है CSE, और इसकी value दी हमने on या off, यानि कि आप इसको बता सकते हैं कि by default यह check box हमारा tick रहेगा, या untick रहेगा, तो हमारे प दिखाई देगा, तो यहाँ पर पहली line के अंदर हम लोगों ने लिखा है, input type equal to check box, name equal to CSE, value equal to on, और उसके अंदर मुझे user को क्या choice देनी है, तो choice मुझे देनी थी computer science and engineering, तो computer science मैंने इसके बाद लिख दिया है, और उसके बाद मुझे दूसरा option अपने user को देना है, electronics and communication engineering क तो फिर से मुझे एक check box बनाना होगा, उसका नाम बदलना होगा, तो उसका नाम मैंने दिया हुआ है ECE, और उसके बाद जो user को दिखाई देगा, वो देगा electronics and communication engineering, तो आप जितने चाहे check box यहाँ पर दे सकते हैं, हर check box के लिए आपको एक input type लिखना पड़ेगा, जिसमें आप से कई बार आपका gender पुछा जाता है, आप male है या female है, तो वहाँ पर आप donor choice एक साथ नहीं दे सकते हैं, आपको या तो male पर tick करना होगा, या female पर tick करना होगा, तो जब हम user को restrict करना चाहते हैं, कि वो multiple options में से सिर्फ एक ही choice दे पाए, तो वहाँ पर हम लोग radio button control यू लेकिन जब हम radio button यूज करते हैं, तो radio button के अंदर user उन सारे possible choice में से सिर्फ एक ही option को select कर सकता है, यहाँ पर हम यूजर को choice दे रहे हैं, दो choice दे रहे हैं, computer science and engineering और electronics and communication engineering, options वहीं हैं, जो हमने check box में दिये थे, अंतर कहाँ पर है, यहाँ पर user या तो computer science select कर सकता है, या electronics and communication engineering choose कर सकता है, जबकि check box के अंदर वो दौनों को tick कर सकता था, लेकिन radio button के case में, वो सिर्फ एक ही को select कर पाएगा, इसको लिखने का तरीका क्या है, आपको input control यूज करना है, क्योंकि जब भी आप form के साथ कोई control यूज कर रहे हैं, तो वो input के थो ही होगा, type बदल जाएगा, type हो जाएगा radio, radio indicate करेगा कि हम लोग radio button control को use कर रहे है, control को आपको नाम भी देना है, तो नाम मैंने यहाँ पर दिया हुआ है CSE, और value दी हुई है, on, on और off आप दोनों में से को भी value यूज कर सकते हैं, और उसके बाद user को choice में क्या दिखाई देना चाहिए, वो उसके और user को choice देने के लिए हमने लिखा electronics and communication engineering, जब एक source code execute होगा, तो user को दोनों choice दिखाई देंगी, लेकिन user सिर्फ एक ही choice को select कर पाएगा, जैसे ही वो दूसरी choice को select करेगा, पहली choice अपने आप हट जाएगी और दूसरा select हो जाएगा, तो यह बहुत basic अंतर है check box और radio button के अं multiple options में से और check box के अंदर user multiple options select कर सकता है, अगला control है select box control, आप लोगों ने एकसर web pages के अंदर देखा होगा, कि जब आप अपना address वहाँ पर डालते हैं, तो address के नीचे एक field आती है, city या state, तो state आपको कभी भी type नहीं करना होता, जिस राज में आप रह रहे हैं, उसका नाव होते हैं और आपको select करना होता है, जब भी इस तरह की facility आपको provide करनी है, जहां user को आप bound करते हैं, कि वो एक selected list में से ही कोई choice दे, तो हम लोग select box control को इस्तिमाल करते हैं, select box control का इस्तिमाल आप कई जगे देख सकते हैं, आप किसी course के लिए apply करते हैं, उस course में, अगर university के अं control का इस्तिमाल करना होगा, आपको state name select करना है, तो आपको select box control का इस्तिमाल करना होगा, अब select box control को हम लोग HTML में लिखते कैसे हैं, उसको लिखने के लिए हम लोग tag यूज करते हैं, select tag, और select tag का closing tag भी आपको अलग से लगाना होगा, इसको आपको नाम देना है, तो इस चित यूजर इन दौनों मैंसे कोई एक choice को select करेगा, तो इसके लिखने के लिए मैंने select control को नाम दिया, drop down, और उसके अंदर मैं कूँकि दो options provide कर रहा हूँ, तो मुझे एक और tag use करना पड़ेगा, options, तो tag का नाम हुआ option, उसकी value हुई, cse, और उसके बाद मैंने लिखा selected, selected का मतलब यह है कि जितनी भी choice में user को दूँगा, उसमें एक choice कम से कम selected होनी चाहिए, तो यहां आपका पहली choice मैंने selected लिखा है, इसका मतलब कि computer science and engineering select होके आएगा, इसी तरह से मैंने user को दूसरा choice दिया, दूसरा option दिया, option value equal to ece, यानि कि जब user इसको select करेगा, तो उसकी value ece source code में जाएगी, उसका जो मैंने option user को दिखाया, electronics and communication engineering, और उसके बाद option tag को भी मैंने close कर दिया, यहां ध्यान देने वाली बात यहां कि जब हम select tag को इस्तमाल कर रहे हैं, तो select tag को हमें close भी करना होगा, select tag के साथ हम option use करेंगे, option में हम यह बताएंगे कि हमारे पास कौन कौन से options हैं, और हमें यह भी बताना होगा कि कौन सा एक option by default selected आएगा, इसके अलावा option tag को भी आपको अलग से close करना होगा, कई बार select box control को हम लोग drop down control भी कहते हैं, अगर आप इसको कहीं और देखेंगे, तो कई बार आपको नाम मिलेगा drop down control, तो drop down control और select box control दोनों की functionality एक ही है, registration forms में आप से आपका photograph अप्लोड करने के लिए मांगा जाता है कई बार, जब आप किसी course के लिए online apply करते हैं, तो आपकी mark sheets की soft copy मांगी जाती है, यानि की PDF या image file आपकी mark sheet की आपको upload करनी होती है, तो अगर आपको अपने registration form में इस तरह के upload की facility देनी है, तो इस काम को हम लोग करते हैं, file upload box की मदश से, जैसा कि इस चित्र में आप देख सकते हैं, आपको या control दिखाई दे रहा है, आप control के साथ लिखा हुआ ब्राउज, तो ब्राउज का मतलब है कि कौन सी file मुझे upload करनी है, माल लिजे registration form में अगर मुझसे मेरा photograph मांगा गया है, तो मुझे एक image file upload करनी है, जो मेरा photograph होगा, वो मेरे system में किसी folder के अंदर, किसी directory के अंदर होगी file, तो मुझे उसको browse करना है, और उस folder से select करके, web page को बताना है, कि कौन सी file में upload करना चाहता हूँ, तो ये तो आपको output में दिखाई देगा, ये browse और जो input control आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको html में लिखने के लिए हम लोग use करेंगे, input control, उसका type बदल देंगे, type होगा file, उसको हमें एक नाम भी देना है, तो नाम हमने दिया file upload, और उसके बाद हमने लिखा, accept equal to image slash star, तो सारे attribute common है, type हम लोग पहले देख चुके हैं, name हम लोग पहले देख चुके हैं, लेकिन यहाँ पर एक नया attribute है, accept, accept का मतलब है कि मैं अपने web page को बता रहा हूँ, कि जब मैं file browse करूँगा, तो किस type की file में upload करना चाहता हूँ, अगर मैं photograph upload करना चाहता हूँ, तो jpg या png type के ही file को मैं upload करूँगा, अगर मैं किसी की mark sheet upload करना चाहता हूँ, तो उसके लिए type मेरा jpg या pdf भी हो सकता है, तो मुझे user को बताना होगा, कि किस type की file हम upload करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, accept equal to image public star, इसका मतलब image file को हम लोग upload करने जा रहे हैं, इस browse button के माध्यम से, इसके बाद हम लोग चलते हैं, button control की तरफ, button control सबसे ज़्यादा use होने वाला control है, क्योंकि अगर आप registration form पूरा भर देंगे, और आपके पास उसको submit करने के लिए कोई माध्यम नहीं होगा, तो वो data आपका कभी भी server तक नहीं पहुचेगा, तो हर जगे आप देखेंगे कि registration form के बाद, आपके पास नीचे एक button होता है, जिसको हम click करते हैं, और उस click करने के बाद ही, आपका data server तक पहुचता है, या server से उठके आता है, उस control को हम कहते है button, तो button को इस्तिमाल करने के लिए, हमारे पास जो तरीका है, input tag हमें use करना है, उसका type हमें बदलना है, उसका type हो जाएगा submit, reset या button, और इसके अलावा चौथा एक option हमारे पास होता है, image, यानि की, चार type के button हम लोग HTML के अंदर इस्तिमाल कर सकते हैं, इन चारो type के buttons को हम एक एक करके देखते हैं, पहला type है, submit button, submit button का मतलब है कि जब user अपने registration form में data enter करेगा, तो enter करने के बाद उसको submit button पर click नहीं करना है, आपने अक्सर देखा होगा, कि हम लोग अपना data enter करते हैं, और feed करने के बाद हम enter button को press कर देते हैं, तो submit button का मतलब है कि जैसे ही enter button पर वो press होगा, वो data automatically server का भेज देगा, submit button के माध्यम से हम ये बताएंगे कि data हमारा कहां जाना चाहिए, इसके बाद दूसरा type का जो button है, वो है reset button, reset button अक्सर आपने registration forms में देखा होगा, submit के पास reset button हमारे पास एक होता है, उसका मतलब ये है कि जैसे ही मैं reset button पर click करूँगा, जो भी जैनकारी मैंने अपने web page में form में दी हुई है, वो सारी जैनकारी clear हो जाएगी, हट जाएगी, तो अगर इस तरह का कोई बड़ा form हम use कर रहे हैं, जिसमें हम चाहते हैं कि user अपने जैनकारी को modify कर पाए या बदल पाए, तो आप हम reset का button देते हैं, तीसरा है, सिर्फ button, अब यहाँ पर थोड़ा सा confusion आता है कि जब हमारे पास button है और submit button है तो दोनों में अंतर क्या है, submit button के अंदर आपको button को click करने की जरुवत नहीं होती, enter command के माधियम से वो अपने आप click हो जाता है, लेकिन जब हम button को इस्तिमाल करते हैं, तो button में हमें explicitly button को click करना होता है, तभी हमारी functionality execute होती है, अक्सर आपने देखा होगा कि registration forms के अंदर या screen के अंदर 3 से 4 button होते हैं, तो जब आपको multiple buttons देने हैं, तो multiple button के case में हम तीसरे type का button यूज़ करते हैं, यानि कि सिर्फ button type को यूज़ करते हैं, अगर आपके पास form में सिर्फ एक button आपको देना है, तो आप submit button का इस्तिमाल कर सकते हैं, reset button के साथ, अब हम लोग आते हैं, चौथे button की तरह, चौथा button है image type का button, यानि कि किसी image को हम लोग button की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो वहाँ पर हमें जो attribute देने होंगे, type हमारा हो जाएगा image, नाम हो जाएगा, यानि कि name, वो हो जाएगा image button, और इसके साथ हमें यह भी बताना पड़ेगा, कि किस image को हम button की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो एक image का नाम हमें चाहिए होगा, वो हम provide करेंगे एक attribute के अंदर, इसका नाम है src, src means source, किस image को हम button की तरह इस्तिमाल कर रहे हैं, यह information हमें src के अंदर देनी होगी, तो जब हम button की बात करते हैं, तो चार type के button हमारे पास हैं, पहला हुआ submit button, दूसरा हुआ reset button, तीसरा हुआ, सिर्फ button, जहां हमें multiple buttons की जरुवत है form के अंदर, तो वहाँ पर हम सिर्फ button को इस्तिमाल करेंगे, और चौथा हुआ image button, यानि कि जब किसी image को हम button की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो हम लोग image button का इस्तिमाल करेंगे, इसके बाद हम लोग आते हैं hidden forms control की तरफ, ये वो controls होते हैं, जो user को दिखाई नहीं देते, लेकिन web page के अंदर ये होते हैं, और information इनके अंदर हम लोग store रखते हैं, तरही बार होता है, कि जब हम लोग registration form की जयनकारी server पर भेज रहे हैं, तो जयनकारी भेजने के लिए कुछ ऐसी जयनकारी जो हम user को नहीं दिखाना चाहते हैं, वो भी हम web page पर रखना चाहते हैं, तो इस तरह की जयनकारी को रखने के लिए हम लोग hidden form controls का इस्तिमाल करते हैं, hidden forms control को लिखने के लिए, हमारे पास type है hidden, यानि कि input control के साथ मुझे hidden type यूज़ करना है, उसका नाम देना है और उसको एक value देनी है, अब यह जो control है, यह user को दिखाई नहीं देगा, लेकिन web page पर होगा, और इसके साथ इसके अंदर जो value होगी, वो 10 होगी, अब इस screen के अंदर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने तीन input controls यूज़ किये हैं, पहला type है hidden, जिसके अंदर मैंने value डाली है 10, यह user को नहीं दिखाई देगी, दूसरा type है submit, यानि मैं submit button यूज़ कर रहा हूँ, और उसके अंदर मैंने value दी है submit, जो user को दिखाई देगा, submit लिखा हुआ, और तीसरे type का जो मैंने control यूज़ किया है, वो है reset, यानि कि एक reset button में इस्तेमाल कर रहा हूँ, और उसके साथ मैंने value दी हुई है reset, तो अगर आप इसका output देखेंगे, तो इस output में आपको सिर्फ दो button दिखाई देगा, submit और reset, हम लोगों को hidden field यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, यह hidden field हमारा है ही नहीं, यह web page पर होगा, लेकिन user को नहीं दिखाई देगा, जब हम इस information को server पर submit करेंगे, तो यह information हमारी hidden field से उठकर चली जाएगी, आज की शर्चा में हम लोगों ने देखा, कि हम लोग HTML form को क्यों इस्तिमाल करते हैं, और किस तरह से इस्तिमाल करते हैं, HTML form को इस्तिमाल करने के लिए हमें एक form tag की जरूवत होती है, तभी हम अपने web page के अंदर, किसी form को implement कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ form tag से हमारा काम नहीं चलेगा, तो उसके साथ हमें कुछ controls भी चाहिए, तो हम लोगों ने control देखे, text controls देखे, जिसमें हमारे पास type था input, text, password, इसके बाद हम लोगों ने कुछ buttons देखे, check boxes देखे, radio buttons देखे, select field देखे, और उसके साथ हमने देखा, text area कि थूँ हम किस तरह से, multiple line का support प्रवाइड करते हैं, अगले session में हम लोग बात करेंगे, cascaded style sheet, CSS की, और extensible markup language, XML की, जो आपको ये बताएगा, कि web page को और effective बनाने के लिए, हम इन तक्नीक का इस्तमाल इस तरह से कर सकते हैं, अगले सतर में हम लोग बात करेंगे, cascaded style sheet की, यानि CSS की, जिसमें हम लोग देखेंगे, कि web page को CSS की मदद से, हम लोग किस तरह से effective बनाते हैं, Thank you.